वाषर दोस्तों मेरा नाम रवी शंकर है और स्वाथ आपका मेरी चैनल रवी ब्लोगस टेख में तो दोस्तों मारवल ने एक बार फिर से कॉलाब किया है रियलमी के साथ I mean, रियलमी ने कॉलाब किया मारवल के साथ और एस बार जो Marvel का upcoming project है upcoming movie जो आने वाला है बहुत ही जल Thor Love and Thunder उसके साथ दोस्तो बेसिकली एक limited edition phone आने वाला है Thor का जो hammer होता है उस hammer का limited edition phone आने वाला है और मैं बता दो यह पहले बार Realme ऐसा नहीं कर रहा है इससे पहले भी एक बार जो Spider-Man का movie आने वाला था आप लोगों पता होगा No Way Home उसके साथ भी ऐसा किया था Spider-Man edition launch किया था Realme तो इस बार Thor edition भी कर रहा है launch तो वो बहुत ही जादा cool है अगर आप लोग डिजाइन भी जैसे के देखी सकते हो कि इसमें आप लोगों को जो Thor character है उसका hammer वगेरा कर design मिल जाता है back में यह बिसिकली एक teaser मिला था Realme की तरफ से और मैं आप लोगों को दो नाम तो बताया नहीं मैं बता देता हूँ इसका नाम रखा गया Realme GT Neo 3 150W यह बिसिकली नाम है Realme 4 जिसको जिसका limited version launch किया जाएगा जो कि Thor Love and Thunder Limited Edition की नाम से आएगा और इसके features वोगे रहा inside features तो वो same features मिलते हैं जो आप लोगों को GT Neo 3 में मिलते थे और एक extra मिलेगा जो कि 150W का adapter I mean charging मिल जाएगा आप लोगों को और basic features की बात करें तो दोस्तों आप लोगों को इसमें सबसे पहले तो 6.7 inch का AMOLED screen मिल जाता है 120Hz display और फिर processor 8100 SoC मिल जाता है Media Tech Dimensity का जो कि अच्छा कासा performance देता है आप लोगों को और camera में IMX Sonic IMX 766 processor I mean camera मिल जाता है lens मिल जाता है lens नहीं sensor मिल जाता है वो भी 50mm का 50MP का और भी बहुत सारे इसमें features हैं और सबसे main जो feature है 150 watt इसमें ये सबसे अच्छी बात है dart charging कहता है इसको basically realme और बाकी सब तो बिल्कुल सेम हैं और सिर्फ इसमें limited edition मतब बहुती cool सा design रहेगा torque inspired design रहेगा और launch की बात करें तो दोस्तों ये जब movie launch होगा उसी के आसपास ही launch होगा exact date अभी तो बताया है नहीं है realme वालों ने बस ये teaser दिया था तो जब official date बता दिया जाए कि कब launch होगा तो वो भी आप लोगों मैं description में update कर दूँगा और दोस्तों मैं बता दूँ ये जो launch rate जब movie launch होगा उस समय भी हो सकता है क्योंकि movie आप लोगों पता है नहीं पता है तो मैं बता दूँ 10th के आसपास launch होगा है 10th July तो उसी के आसपास ये phone भी launch होगा और ये limited edition है तो हमेशा नहीं मिलेगा कुछी समय के लिए मिलेगा तो दोस्तों आप लोग मुझे बताओ कि आप लोग Thor के Thor नाम की character को कभी देखे हो की नहीं या फिर कोई movie वगेरा देखे हो Thor के तो comment में ज़रूर बताना बहुत ज़्यादा interesting सवाल है तो वह दोस्तों एतना ही था इस वीडियो में उमीद करता हूँ वीडियो पसंद आई अगर पसंद आई तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना और comment में बताना अपने opinion इस वीडियो के बार में मेरे बार में है और कोई भी question तो तो comment section में पूस सकते हो मैं हरे question के reply ज़रू करता हूँ और share करो इस वीडियो को सभी के साथ और channel पर नहीं आए हो तो channel के subscribe को दबागर तो डालना क्योंकि मैं इसे latest tech updates in detail daily लाता रहता हूँ जो कि आप लोग बिल्कु भी नहीं चाहोगे miss करना और दोस्तों मैं बहुत ही साथा करीब हैं 2K subscribers के लिए जैसके आप लोग scroll down करके देख सकते हो तो जली से subscribe भी कर दो तो फिर मिलते अगले बड़े में तब तक लिए गुडबाई टेक क्यार जैहन